दिल्ली में गणतंत्र दिवस पर हिंसा करने के आरोपी दीप सिंह सिद्धू के सोशल मीडिया अकाउंट से भड़काऊ वीडियो अपलोड हो रहे हैं, जो कि हैरान कर देने वाली बात है। चूंकि एक दिन पहले यानी 23 फरवरी को ही दीप सिंह सिद्धू को 14 दिन की न्यायिक हिरासत में जेल भेजा गया है। ऐसे में सवाल उठता है कि जब वो जेल में है तो उसके सोशल मीडिया अकाउंट से वीडियो कैसे अपलोड हो रहा है। वीडियो में टिकैत और लखा समेत छह लोगों के भड़काऊ भाषण दिखाए गए हैं। हालांकि इस बारे में पहले ही दिल्ली पुलिस खुलासा कर चुकी है कि ट्रैक्टर परेड हिंसा के बाद दीप के सोशल मीडिया अकाउंट पर अमेरिका से वीडियो अपलोड किए जा रहे थे। ये काम यहां उसकी एक महिला मित्र कर रही थी। यहां बता दें कि 26 जनवरी को लाल किला हिंसा मामले में आरोपी दीप सिद्धू जेल में है, लेकिन उसके फेसबुक अकाउंट पर एक बार फिर वीडियो अपलोड किए गए हैं। इस वीडियो में दीप सिद्धू ने खुद को निर्दोष बताते हुए अन्य किसान नेताओं के भड़काऊ भाषण दिखाए हैं। इस वीडियो में दीप सिद्धू प्रदर्शनकारियों को समझाता हुआ दिखाई दे रहा है। वीडियो में भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकैत, किसान नेता गुरनाम चढ़ूनी और एक लाख के इनामी एक्टिविस्ट लखबीर सिंह उर्फ लखा सिधाना का भड़काऊ भाषण है। वीडियो में गैंगस्टर से सोशल एक्टिविस्ट बने लखा सिधाना ने कहा कि हम दीप सिंह सिद्धू के गांव में गए। उसने कहा कि हमने गांव वालों से पूछा कि लड़का आपके गांव का है, लोग उसके बारे में गलत कह रहे हैं, लेकिन वहां उसके गांव वालों में से उसके बारे में किसी ने भी गलत नहीं कहा। लोगों ने बताया कि चार साल की उम्र में उसकी मां गुजर गई थी। अपनी बदौलत उसने यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया, वहां से लॉ की पढ़ाई की, बास्केटबॉल का खिलाड़ी भी बना, फिर विदेश चला गया। वहां जाकर उसने पढ़ाई की। हमने गांव वालों से पूछा कि चौंतीस साल का युवक है, कैसे इसमें देश के लिए प्रेम जागा। उसने कहा कि गांव वालों ने बताया कि इनके परदादा निहाल सिंह सिद्धू लाहौर में पढ़ते थे और उनके समय में भगत सिंह के चाचा भी पढ़ते थे। वहां पर भगत सिंह भी आते थे। अपने पूर्वज की तरह इसमें भी देश प्रेम की भावना आई। उसने कहा कि अपने पूर्वजों की तरह इसमें भी देश के लिए प्रेम है। उसने कहा कि गांव वालों ने यह भी बताया कि पंजाब के लगभग कई नेता जब भी मुंबई जाते हैं तो वह उसके वहां ही रुकते हैं। उन्होंने कहा कि कुल मिलाकर दीप सिंह सिद्धू के गांव वालों ने दीप सिंह सिद्धू की तारीफ ही की है। वही वीडियो में किसान नेता राकेश टिकैत का बयान है, जिसमें वो ट्रैक्टर रोकने पर दिल्ली पुलिस को धमकी देते नजर आ रहे हैं। टिकैत ने कहा कि गणतंत्र दिवस में किसान दिल्ली में आएगा। उन्होंने कहा कि दिल्ली खबरदार किसी ने किसानों के ट्रैक्टर को रोका। टिकैत ने कहा कि दुनिया की सबसे बड़ी परेड मनेगी, जो ट्रैक्टर को रोकेगा उसके बक्कल उतार दिए जाएंगे। टिकैत ने यह भी कहा कि किसान गणतंत्र दिवस को मनाएगा, वह मीडिया पर भी उखड़े। उन्होंने यहां तक कह दिया कि कर रहे हैं आप बकवास।
वहीं एक अन्य वीडियो में कीर्ति किसान संगठन के राजेंद्र सिंह दीप वीडियो में कहते दिख रहे हैं कि 26 जनवरी को सारे ट्रैक्टर नाकों पर खड़े कर दो और इस दिन मोदी की चर्चा ना हो, बल्कि मोदी की गर्दन पर ट्रैक्टर चढ़ने की चर्चा हो। इधर हरियाणा के किसान नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी इस वीडियो में सरकार को चेतावनी देते नजर आ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि 26 तारीख को अपनी तैयारी कर ट्रैक्टरों के साथ आ जाएं, जबरदस्ती बैरिकेड्स तोड़कर दिल्ली में घुसेंगे। सरकार गोली मारे, लाठी मारे, जो करना है कर ले। 26 को फाइनल मैच होगा। वही वीडियो में सतनाम सिंह पन्नू का जो बयान है उसमें ट्रैक्टर परेड का रूट तोड़ने की बात कही गई है। पन्नू कह रहे हैं कि हम पुलिस से बात कर रहे हैं कि रिंग रोड पर ही जाएंगे, अगर वो मान गए तो ठीक, नहीं माने तब भी जाएंगे, देखेंगे सरकार क्या करती है। इधर किसान नेता सरवन सिंह पंढेर कह रहे हैं कि ट्रैक्टर परेड के दिन लाल किले पर जाकर बैठ जाओ, वहां से आगे मत जाओ। यहां बताते चले कि सात मिनट के वीडियो में दीप सिद्धू का 25 जनवरी की रात को दिया गया भाषण दिखाया गया है। ये स्पीच सिंघू बॉर्डर पर दी गई थी। मंच पर खड़ा दीप सिद्धू भीड़ को समझाता दिख रहा है कि ट्रैक्टर परेड के लिए जो रूट सहमति के बाद तय हुआ है उस पर ही जाने का फैसला करें, एकता बनाकर रखनी है। गिरफ्तारी से पहले भी दीप सिद्धू ने वीडियो जारी किया था। इसमें उसने कहा कि वह सोशल मीडिया पर ऐसी जानकारियां दे सकता है जो किसान नेताओं के लिए परेशानी खड़ी कर देंगी। यहाँ ये भी बताते चले कि लाल किला हिंसा का आरोपी लखा अभी भी पुलिस गिरफ्त में नहीं आया है। हालांकि वह लगातार किसानों के कार्यक्रमों में दिखाई दे रहा है। मंगलवार को उसने पंजाब के भटिंडा में महारैली भी की। इसमें मंच पर भी खुद मौजूद रहा। इसके बाद उसने मंगलवार रात को ही फेसबुक लाइव किया और महारैली में आने वाले किसानों का धन्यवाद दिया। लाइव के दौरान लखा कह रहा है कि महारैली से साबित हो गया है कि किसान जीत कर ही जाएंगे। वह किसान नेताओं से अपील कर रहा है कि आप लगातार दिल्ली में कार्यक्रम करिए। दिल्ली पुलिस नोटिस दे रही है, छापे मार रही है, नौजवानों को अरेस्ट कर रही है, धरना खत्म करने की बात कह रही है। अगर दिल्ली पुलिस का कोई इंतजाम नहीं किया गया तो ये और ज्यादा तंग करेगी। इन्हें मुंह तोड़ जवाब देना होगा।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री, और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।